हेलो प्यारे दोस्तों, स्वागत है आपका Interview Classes में। आज हम बात करेंगे कक्षा 9 से लगाकर 12 तक जो स्कूलें खोल दी गई आपकी 1 सितंबर से ऑफिशियली तौर पे, तो ये बात करेंगे कि आपको क्या पढ़ना है और कितना पढ़ना है, क्योंकि गवर्नमेंट ने बोल दिया कि आपका 30% सिलेबस कम कर दिया जाएगा, 30%, लेकिन उन्होंने ये नहीं बताया कि कितना कम किया है, कौन-कौन से चैप्टर हटाए हैं। ठीक है, 30% तो कम हुआ है, लेकिन क्या कम हुआ है ये मालूम नहीं है, तो उसके बारे में ये विशेष न्यूज़ है, ध्यान से देखिएगा। और जितनी भी ऑफिशियल न्यूज़ होती हैं आपके सिलेबस के बारे में, आप इस चैनल पे बने रहिए, बिल्कुल आपको ऑथेंटिक न्यूज़ मिलेगी। और क्लास 8 से लगाकर 12 तक की English के सारे चैप्टर, सारे ग्रामेटिकल टॉपिक सब कुछ यहाँ पे कंप्लीट करवाया जाएगा। तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। चलिए करते हैं अपने सिलेबस के बारे में बात। स्कूल का 30% सिलेबस कम करने में जुटे SIERT और शिक्षा बोर्ड, मतलब अभी दोनों लगे हुए हैं कम करने में। अब कब तक कम होगा उसके बारे में देखते हैं। 30% सिलेबस कम करने में तैयारी शुरू कर दी गई है और करीब एक महीना लगेगा। एक महीना लगेगा मतलब लगभग मान के चलिए सितंबर 1 से स्कूलें खुल गई और आपके फर्स्ट अक्टूबर तक, फर्स्ट अक्टूबर तक आपके सिलेबस बताया जाएगा, लगभग इतना टाइम लग जाएगा। तो तब तक क्या पढ़ें, क्योंकि स्कूलें खुल चुकी हैं ना। तो गवर्नमेंट ने ये कहा है कि सिलेबस तो कम किया जाएगा, जिसके लिए आपके, अ, उदयपुर के state institute of educational research and training और माध्यमिक शिक्षा बोर्ड अजमेर, इनको जिम्मेदारी दी गई। ये दोनों कम करने में लगे हुए हैं, क्योंकि अपने शिक्षा मंत्री जी थे गोविंद सिंह डोटासरा, इन्होंने घोषणा की थी सार्वजनिक, उसके बाद ये काम शुरू हो गया। ठीक है, अब क्लास में कौन से चैप्टर हटेंगे इसका निर्णय होना अभी बाकी है। इसमें करीब एक महीना लगेगा। कक्षा 8वीं के लिए 8वीं तक का सिलेबस जारी किया जाएगा, ठीक है ना। और 9वीं से 12वीं तक का जिम्मा एक बार फिर बोर्ड को दिया गया है। पिछले साल की तरह इस बार भी सिलेबस कम किया जाएगा, यही बात है। लेकिन अब इतना टाइम लगेगा तो हम क्या पढ़ें स्कूलों में। तो ये बात कही गई है कि पाठ्य पुस्तक के शुरुआती चैप्टर कम नहीं करने के मौखिक निर्देश दिए गए हैं। किसी पुस्तक के पाठ संख्या 1 से 5 तक के चैप्टर कम करने के बजाय पीछे के चैप्टर कम किए जाएंगे, इसका ध्यान रखा जा रहा है, ठीक है ना। इसका मतलब आपकी कोई भी बुक हो, 1 से 5 तक चैप्टर में से बहुत ही कम चांसेस हैं कि वहाँ से कोई टॉपिक हटाया जाए। हो सकता है एक आधा हटा दे, लेकिन पूरा चैप्टर नहीं हटाया जाएगा, ऐसे निर्देश दिए गए हैं। क्योंकि स्कूलें खुल चुकी हैं तो जाहिर सी बात है पढ़ाई तो करनी होगी और पढ़ाई चल रही है, ठीक है ना। तो इस प्रकार से हटाया जाएगा। और जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं, पढ़ रहे हैं, तो वो शुरुआती पाठ पढ़ सकते हैं, ठीक है। और विशेष ये है कि जिन लोगों ने ध्यान रखा गया है कि स्कूल में क्या पढ़ा जाए, बच्चों के ऑनलाइन क्या क्या पढ़ लिया है ये भी मैटर करता है। इतना ही नहीं, कुछ ऐसे चैप्टर कम कर दिए जाएँ जिन्हें कि बच्चे बिना पढ़े आगे वो काम नहीं कर सकते हैं। जैसे फिजिक्स में कोई टॉपिक है वो इनको यहाँ पे इम्पोर्टेंट है और हटा दिया और अगले साल ट्वेल्थ में पढ़ना पड़े और इलेवेंथ में हटा दिया तो समस्या होती है, तो इनका भी ध्यान रखा जाएगा जिससे कि उनको नुकसान नहीं हो, ठीक है। तो ये ऑफिशियल न्यूज़ है, लगभग आपके फर्स्ट अक्टूबर तक, फर्स्ट अक्टूबर तक आपके बता दिया जाएगा और सिलेबस जो ही होगा अपने इस चैनल पे हम अपलोड कर देंगे। तो बने रहिए Interview Classes के साथ, बेहतरीन ढंग से पढ़ते रहिए। तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।